गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि ली के पेट में काफी जोरों से दर्द होने की वजह से उसका दद्दू वहाँ उसे उस स्पिरिचुअल एनर्जी को कल्टीवेट करने को कहता है, जो सुन ली वहाँ तुरंत ही कल्टीवेशन करने को बैठ जाता है। वहीं दूसरी तरफ जू यान ने कुछ अंडों को खरीदा था, पर उसके साथ में उसे एक जेड टोकन भी मिलता है, जिसे देखकर वो हैरान था कि ये क्या चीज है। अब आगे जहाँ हम इस एपिसोड की शुरुआत में जू यान को उस जेड टोकन को देखते हुए देखते हैं, जिसके अंदर से कुछ एनर्जी रिलीज हो रही होती है। और हम देखते हैं कि उसके अंदर ली का एक मैसेज था, जहां ली अपना इंट्रोडक्शन देते हुए कह रहा था, मास्टर जू यान, मैं ली हूँ और मैं आपको thank you कहना चाहता हूँ, क्योंकि आपने जो गिफ्ट मिस यूकिंग को दिया था उसने उस गिफ्ट को मुझे दे दिया हमारे प्यार की निशानी के तौर पर, इसलिए मैं उस गिफ्ट के पैसे आपको जल्दी ही चुका दूंगा। अब यह जान जू यान को वहाँ काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है, जिस पर उसका आदमी वहाँ कहता है कि क्या हुआ मास्टर, आप इतने गुस्से में क्यों हैं? अब इस पर जुयान कहता है कि ली और मिस यूकिंग ने मुझे धोखा दिया है और मेरे दिए गए गिफ्ट को यूकिंग ने ली को दे दिया है, और तो और मुझे लगता है अब वो लोग यहाँ से काफी दूर चले गए होंगे, पर मुझे किसी भी हालत में उन दोनों को पकड़ना ही होगा, क्योंकि मैं उन दोनों को काफी अच्छी तरह से सबक सिखाना चाहता हूँ। आखिर उनकी हिम्मत भी कैसे हुई मेरे साथ ऐसा करने की, इसलिए मैं इस धोखे का बदला तुम दोनों से लेकर के ही रहूंगा। अब यह सुन उसका आदमी वहाँ जुयान से कहता है कि मास्टर आप शांत हो जाओ, क्योंकि मेरे पास एक आइडिया है। अब इस पर वो पर्सन वहाँ जुयान के कानों में अपना प्लान बताने लगता है, जो सुनकर जुयान वहाँ काफी ज्यादा खुश हो जाता है। पर दूसरे ही पल वो अपने आदमी से कहता है कि यहाँ पर तो बस हम ही दोनों हैं, फिर तुम इस प्लान को मेरे कानों में क्यों कह रहे थे? अब इस पर वो पर्सन वहाँ कहता है क्योंकि मास्टर आपने सुना ही होगा कि दीवारों के भी कान होते हैं, इसलिए मुझे आपके कानों में ही इस प्लान को बताना सही लगा। वहीं दूसरी तरफ गुफा में ली अभी भी उस स्पिरिचुअल एनर्जी को वहाँ कल्टीवेट कर रहा होता है, जहाँ वो दद्दू भी उसे वहाँ ऐसा करते हुए देख रहा होता है। तभी हम देखते हैं कि कुछ ही देर बाद ली के अंदर से काफी सारी स्पिरिचुअल एनर्जी वहाँ रिलीज होने लगती है। अब यह देख कर तुरंत ही वो दद्दू ली के पास आ कहता है कि तुम बिल्कुल सही ही कर रहे हो, बस ऐसे ही करते रहो, तुम्हारे आसपास काफी सारी स्पिरिचुअल एनर्जी है। वहीं ली अपनी कल्टीवेट करते हुए सोच रहा होता है, मैं बस अब डिवाइन सी रियलम के फाइव लेवल पर पहुंच ही जाऊंगा। पर तभी अचानक से ही उसे वहाँ कुछ हो जाता है और उसकी कल्टीवेशन वहाँ बंद हो जाती है, जो देखकर वो दद्दू वहाँ ली से पूछता है कि क्या हुआ, तुमने यहाँ अपनी कल्टीवेशन करना बंद क्यों कर दिया? अब इस पर ली कहता है कि मुझे भी नहीं पता क्या हुआ, मैं तो बस डिवाइन सी रियलम के फाइव लेवल पर पहुँचने ही वाला था, पर सब खराब हो गया। अब इस पर वो दद्दू वहाँ ली को समझाते हुए कहता है कि तुम यहाँ परेशान मत हो, क्योंकि तुम तो पहले से ही काफी लकी हो जो यहाँ डिवाइन सी रियलम के फोर लेवल तक पहुँच चुके हो, क्योंकि दूसरे लोग तो यहाँ तक पहुँच भी नहीं पाते हैं। अब इस पर ली कहता है बस थोड़ा सा ही बचा था, मैं लगभग डिवाइन सी रियलम के फाइव लेवल पर पहुँच ही जाता। जिसके बाद वो अपने पास से एक मशरूम को बाहर निकालते हुए कहता है कि अगर मैं इस रेयर मशरूम को खा लूँ तो क्या मैं डिवाइन सी रियलम के फाइव लेवल को तुरंत ही ब्रेक थ्रू कर लूंगा?
अब इस पर वो दद्दू वहाँ ली को रोकते हुए कहता है कि ये मशरूम तुम्हारे लिए नहीं है, बस इसे बीस्ट ही खा सकते हैं, पर अगर तुमने इसे यहाँ खाया तो तुम यहाँ मारे जा सकते हो। अब इस पर ली वहाँ कहता है, मैं तो बस मजाक कर रहा था ताकि यहाँ का माहौल थोड़ा हल्का हो सके। अब इस पर वो दद्दू वहाँ कहता है कि मुझे इस जगह पर रहना सेफ नहीं लग रहा है, क्योंकि अगर यहाँ पर कोई पावरफुल बीस्ट आ गया तो वो हम दोनों का यहाँ कचुम्बर बना देगा, इसलिए हमारे लिए यही अच्छा होगा कि हमें पहले यहाँ से निकल जाना चाहिए। अब इतना कहते ही वो दोनों यहाँ से चले जाते हैं और अपने घर वापस आ जाते हैं, जहाँ हम देखते हैं कि ली तो यहाँ आते ही तुरंत ही पेपर स्पेल बनाना शुरू कर देता है, जहाँ वो उसे बनाते हुए कह रहा होता है कि मेरी कल्टीवेशन थोड़ी देर तक और होती तो मैं लगभग डिवाइन सी रियलम के फाइव लेवल पर पहुँच ही जाता। अब इस पर वो दद्दू वहाँ उससे कहता है कि मुझे लगता है तुम कुछ दिनों से काफी लापरवाह होकर अपनी कल्टीवेशन कर रहे हो, इसलिए तुम्हारी कल्टीवेशन बीच में ही रुक गई और तुम फाइव लेवल को ब्रेक थ्रू नहीं कर पाए। इस पर ली कहता है कि ऐसी कोई बात नहीं है दद्दू, बल्कि मैं तो काफी ज्यादा खुश हूँ क्योंकि मेरे लाइफ में मिस यूकिंग है। अब इस पर वो दद्दू वहाँ कहता है, पर मुझे वो लड़की सही नहीं लगती है, मुझे तो बस ऐसा लगता है वो लड़की यहाँ तुम्हारा यूज कर रही है उन बीस्ट को पकड़ने के लिए। अब इस पर ली वहाँ कहता है कि जो भी हो दद्दू, पर मैं काफी ज्यादा हैंडसम हूँ, इसलिए ही वो मेरे साथ है। अब इतना कहते ही ली वहाँ फिर से पेपर स्पेल को बनाना शुरू कर देता है। अब यह देखकर वो दद्दू वहाँ उससे पूछते हुए कहता है, वैसे तुम हमेशा पैसे कमाने के बारे में ही क्यों सोचते रहते हो? अब इस पर ली वहाँ कहता है कि इसके पीछे एक कारण है। तभी अब हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है जब ली काफी ज्यादा कमजोर था तो कुछ लोग उसे परेशान कर काफी ज्यादा पीट रहे होते हैं और उससे कह रहे होते हैं कि तुम तो बिना मॉम डैड के बच्चे हो, फिर भी तुम सोचते हो कि तुम यहाँ पर काफी कुछ कर सकते हो। ये सोचना तुम्हारे लिए बेवकूफी ही है, क्योंकि जब तुम आईने में भी देखोगे तब तुम्हें पता चलेगा कि तुम्हारे अंदर तो कोई टैलेंट है ही नहीं, तुम बस एक कमजोर पर्सन हो और तुम्हें ये मान ही लेना चाहिए। अब इतना कहकर वो उसे पीटते हुए यहाँ से चले जाते हैं। तभी अब प्रेजेंट टाइम में ली दद्दू से कहता है कि मैं काफी सारे पैसे कमा कर इस शहर से दूर जाना चाहता हूँ अपने मॉम डैड को ढूंढने के लिए, क्योंकि मुझे नहीं पता है कि वो कहाँ है, वो जिंदा भी है या मर गए हैं, पर फिर भी मैं इस बारे में जानना चाहता हूँ कि आखिर उनके साथ में क्या हुआ है। जिसके बाद ली दद्दू से पूछते हुए कहता है, वैसे क्या तुम्हें मेरी बातों पर विश्वास है या नहीं? जिस पर दद्दू काफी ज्यादा सैड होते हुए ली से कहता है कि तुम परेशान मत हो, अगर तुम अपने मॉम डैड को इतना ही मिस कर रहे हो तो तुम मुझे डैड कहकर बुला सकते हो। अब यह सुनते ही ली वहाँ घबरा जाता है और कहता है, क्या तुम मुझे अपना बेटा बनाकर मेरा यहाँ फायदा उठाना चाहते हो? पर फिर भी तुमने ऐसा कुछ भी किया तो मैं तुम्हें सीधे अपने घर से बाहर निकाल दूंगा। पर इस पर तो वो दद्दू वहाँ बिल्कुल भी नहीं डरता और कहता है, अच्छा तो ठीक है, आगे बढ़ो और मुझे अपने घर से बाहर निकाल दो, पर अगर तुमने ऐसा कुछ भी किया तो फिर मैं तुम्हें स्काई मेडिंग पिल को रिफाइन करना नहीं सिखाऊंगा। अब ली स्काई मेडिंग पिल का नाम सुनते ही तुरंत ही वहाँ खुश हो जाता है और सीधा दद्दू के पास आ कहने लगता है कि तुम्हें तो इस बारे में मुझे पहले ही बताना चाहिए था, तो मैं तुम्हें घर से बाहर निकालने की बात ही नहीं करता, पर मैं तुम्हें डैड तो नहीं कह सकता क्योंकि तुम तो काफी ज्यादा बूढ़े हो चुके हो, इसलिए मैं तुम्हें ग्रैंडफादर यानी दद्दू ही कहूँगा।
ऊपर से तुम दिल के कितने ज्यादा अच्छे हो जो यहाँ हर बार मेरी मदद करता है, इसलिए इस बार भी तुम मेरी मदद जरूर ही करोगे इस पिल को रिफाइन करने में। अब इस पर वो दद्दू वहाँ मान जाता है और कहता है, सबसे पहले हमें एक फायर प्लेस रूम को ढूंढना होगा जहाँ हम स्काई मेडिंग पिल को रिफाइन कर सके, इसलिए अब हमें यहाँ से बाहर चलना चाहिए। और तभी इतने में ही मिस यूकिंग का वो जेड टोकन वहाँ चमकने लगता है, जिसका मतलब था कि मिस यूकिंग ली को अपने पास बुला रही थी। तभी अब कुछ देर बाद ली मिस यूकिंग के पास पहुँच जाता है, जहाँ मिस यूकिंग सबसे पहले ली को एक स्पिरिट स्टोन से भरी हुई पोटली देती है और कहती है, तुमने जिस बीस्ट को गुफा में मारा था ये उसके ही आधे पैसे हैं, जिसे लेकर ली भी वहाँ काफी ज्यादा खुश था। पर तभी अब मिस यूकिंग उस रेड टॉप को भी बाहर निकाल ली को देने लगती है और कहती है कि ये तुम्हारा है, तुम वापस ले लो। पर इस पर ली मना करते हुए कहता है कि मैंने इसे चुराया नहीं है, बल्कि ये तो मुझे एक बड़े से बीस्ट को मारने पर उसके मुंह से मिला था और वैसे ये मेरे कोई काम की नहीं है, इसलिए इसे तुम ही क्यों नहीं रख लेती। जिस पर मिस यूकिंग मना करते हुए कहती है, क्या तुम मुझे एक पुराना कपड़ा देने की कोशिश कर रहे हो? अब इस पर ली को वहाँ कुछ समझ नहीं आता कि वो मिस यूकिंग से क्या कहे, इसलिए वो वहाँ सोचते हुए कहता है कि ये तो एक गर्ल की टॉप है, इसलिए मैं भी इसे नहीं पहन सकता। पर इस पर मिस यूकिंग इसका एक रास्ता निकालते हुए कहती है कि तुम इसे गोल्डन जेड पवेलियन में लेकर जाओ और इस गर्ल ड्रेस को रिफाइन कर एक बॉय ड्रेस ले लो। अब यह सुन ली वहाँ हैरान होते हुए कहता है, क्या ऐसा किया जा सकता है, इसलिए चलो फिर मैं इसे रख लेता हूँ। अब इसके बाद ली इसके बारे में बताने के लिए मिस यूकिंग को वहाँ थैंक यू कहता है, जिसके बाद मिस यूकिंग ली को बताते हुए कहती है कि मेरे लोगों ने मुझे बताया है कि शहर के बाहर उन्हें वहाँ कुछ हार्ट वार्म्स बीस्ट दिखाई दिए हैं, इसलिए मैं उनका शिकार करने के लिए दो दिनों के लिए शहर से बाहर जा रही हूँ, इसलिए तुम मुझे यहाँ पर मत ढूंढना। अब यह सुन ली वहाँ हैरान होते हुए कहता है कि हार्ट वार्म्स बीस्ट ये तो सीधे फाइव लेवल के काफी ज्यादा पावरफुल और खतरनाक बीस्ट होते हैं। अब इस पर मिस यूकिंग वहाँ कहती है कि तुम मेरी चिंता मत करो, क्योंकि मैंने उनसे बचने के लिए व्हाइट फास्फोरस बोन पाउडर को ले लिया है, पर फिर भी तुम्हें मेरी काफी ज्यादा फिक्र है तो, तो क्यों ना तुम भी मेरे साथ वहाँ पर चलो। पर इस पर ली वहाँ मना करते हुए कहता है कि नहीं नहीं, मुझे यहाँ पर काम है और मैं जानता हूँ तुम वहाँ उन्हें काफी अच्छे से संभाल लोगी, पर फिर भी तुम इन दोनों स्पेल पेपर को अपने पास रख लो। अब यह देख मिस यूकिंग वहाँ कहती है कि ये क्या है, जिस पर ली बताते हुए कहता है कि ये वही स्पेल पेपर है जिसका यूज मैंने कल मियाओ से बचने के लिए किया था। इसका यूज तुम जिस पर भी करोगी के आसपास से एक इल्यूजन क्रिएट हो जाएगा और तुम बच जाओगी, पर जरा ध्यान से इस बारे में किसी को भी कुछ भी पता ना चले। अब इस पर मिस यूकिंग उन स्पेल पेपर को लेते हुए कहती है कि ठीक है, फिर मैं इन्हें हमारी इंगेजमेंट गिफ्ट समझ कर ले लेती हूँ। अब यह सुन ली वहाँ काफी ज्यादा खुश होने लगता है, पर तभी मिस यूकिंग वहाँ कहती है कि मैं तो बस मजाक कर रही थी, तुम घबराओ मत और अब मैं चलती हूँ, तुम मेरा वापस आने का इंतजार करना, फिर हम दोनों वापस से बीस्ट को पकड़ने के लिए एक साथ बाहर जाएंगे। अब इतना कहकर वो यहाँ से चली जाती है, पर तभी ली को याद आता है कि मुझे तो उसे कुछ पेपर फायर बॉल्स को भी दे देना चाहिए था, अब यह देख वो दद्दू वहाँ कहता है कि ये नहीं सुधरेगा। तभी अब कुछ देर बाद वो दोनों एक बड़े से होटल के बाहर आ जाते हैं, क्योंकि उन्हें स्काई मेडिंग पिल को रिफाइन करने के लिए एक रूम रेंट पर लेना था, जहाँ पर फायर प्लेस भी हो। पर जब वो लोग वहाँ अंदर आते हैं तो वहाँ तो पहले से ही बहुत सारे लोग रूम लेने के लिए आए हुए थे, इसलिए उन्हें देख वो दद्दू वहाँ कहता है कि हमें यहाँ पर सस्ते में रूम मिल भी पाएगा या नहीं, क्योंकि हमारे पास ज्यादा स्पिरिट स्टोन नहीं है। तभी उनके पास एक पर्सन आ कहता है, क्या आपको रूम रेंट पर चाहिए? ली कहता है कि हाँ, और कहता है कि वहाँ पर फायर प्लेस भी होना चाहिए। अब इस पर वो पर्सन वहाँ कहता है कि फायर प्लेस वाली यहाँ पर बस दो ही रूम है, जिसमें से एक में स्पिरिचुअल एनर्जी है तो उस रूम की rent fifty spirit stone per month है, और दूसरे रूम में स्पिरिचुअल एनर्जी नहीं है, इसलिए उसकी कीमत fifty spirit stone per month है। अब यह सुन वो दद्दू वहाँ कहता है कि हमें स्पिरिचुअल एनर्जी वाले रूम की कोई जरूरत नहीं है, इसलिए तुम यहाँ सस्ता वाला ही लो। अब यह सुन ली वहाँ कहता है कि आप हमें फिफ्टी स्पिरिट स्टोन वाले ही रूम दे दे। पर तभी इतने में ही ली के पीछे से वहाँ एक पर्सन आते हुए कहता है कि वो रूम तो मुझे चाहिए। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.